वो तमाम दर्शक जो स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं और ये सारे मेरे खास मेहमान आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं। ठीक पीछे आपको वही साउथ और नॉर्थ ब्लॉक नजर आ रहा है। यहीं पर तो आने की पूरी कवायद है, यहीं पर तो आने की जद्दोजहद है और उसी जद्दोजहद में आप क्या देख रहे हैं? मुद्दा बनता है राम मंदिर का, मुद्दा बनता है ईडी सीबीआई का, मुद्दा बनता है इलेक्टोरल बॉन्ड का, मुद्दा बनता है ईवीएम का, मुद्दा बनता है मछली और मांस का, मुद्दा बनता है रोजगार का, मुद्दा बनता है महंगाई का, मुद्दा बनता है मेरे लिए बेहतर कौन, तुम के ये, मुद्दा बनता है एनडीए बेहतर के india alliance, मुद्दा बनता है मोदी के नाम पर या rahul gandhi के नाम पर। आज इन्हीं मुद्दों पर हो जाए एक जोरदार तीखी बहस। शुरुआत करते हैं। खास मेहमानों से मैं आपका परिचय करवा दूं, उससे पहले मैं चाहती हूं कि जनता के बीच जाकर बाकायदा इनसे पूछा जाए कि आज इनके मन में वो कौन सी बात है जो वो नेताओं से पूछ लेना चाहते हैं। आप तैयार हैं? अच्छे तरीके से तैयार हैं? तो शुरुआत कर रही हूं। क्या आपके मन में है, क्या पूछना चाहेंगे?
जी, मैं, मैं शिक्षा और बेरोजगारी को लेकर पूछना चाहूँगा।
ओके, आप क्या पूछना चाहेंगे?
मैं पूछना चाहती हूँ ये धर्म जाति के बारे में इतनी क्यों बात करते हैं?
हम्म, आप क्या पूछना चाहेंगे?
अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में।
अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में। जल्दी आइए, इधर आइए, इधर आइए। आपका मुद्दा क्या रहेगा?
क्या इस देश में फ्री और फेयर इलेक्शंस होंगे इस बार?
हाँ, ये भी एक बड़ा सवाल है, लेकिन आप देश के चुनाव आयोग पर क्या सवाल उठा सकते हैं?
मैम, हम युवा हैं और केंद्रीय विश्वविद्यालय में लगातार फीस बढ़ रही है, चाहे वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय हो चाहे वो दिल्ली विश्वविद्यालय हो जहां हम लोग खड़े हैं, तो इसके लिए सरकार क्या करेगी अगर हम उनको
ओके,
मैं ये पूछना चाहता हूँ मैम, ये नेता लोग से कि ले, नेता लोग ये कब नहीं चाहेगा कि ये एक देश में एक बार चुनाव हो पूरे देश में, ये नेता लोग कब चाहेंगे? हम ये नहीं कहते बीजेपी आम आदमी पार्टी की तरफ से, मैं चाहता हूँ सारे पार्टी वाले मिल के ये तय करे कि देश में एक बार चुनाव हो कि पब्लिक के पैसा जो है चुनाव में बार बार खर्चा नहीं हो।
अच्छा, आप कह रहे हैं वन नेशन वन इलेक्शन की पैरवी करते हो।
कि बार बार ना पैसे जो बर्बाद हो रहे हैं हमारे देश को इलेक्शन कराने समय, एक बार होगा तो एक ही बार तो पैसा वेस्ट होगा मैम।
कितने लोग चाहते हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन हो जाए? कितने लोग चाहते हैं? अच्छा, ये तो बड़ा फिफ्टी फिफ्टी मामला हो गया। क्यों नहीं चाहते आप?
मैम, तो फिर बार बार आएंगे कैसे यहाँ पे? बार बार आएंगे कहाँ पे यहाँ से फिर?
तो आपके घूमने के चक्कर में बार बार चुनाव करवाएं।
हाँ, यही कह
बहुत दूर की सोच है ये तो। खास मेहमानों का परिचय अब आपसे करवा देना चाहती हूँ। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता इस वक्त आपके सामने आरपी सिंह साहब है। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए आरपी सिंह साहब का।
हमारे साथ rjd के राष्ट्रीय प्रवक्ता नवल किशोर जी भी जुड़ चुके हैं। नवल जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ अखिलेश कटियार साहब समाजवादी पार्टी से नेता है, पहली दफा यहाँ इस मंच पर मेरे साथ इन, इनफैक्ट डिबेट कर रहे हैं। सर, आपका मैं ज्यादा स्वागत करती हूँ। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सिंह साहब, शुरुआत आपसे। बहुत आपको कॉन्फिडेंस, बहुत आपको नाज, और इंडिया गठबंधन कह रहा है अब हटा देंगे ताज।
चलिए, इंडिया गठबंधन आपस में क्या कह रहे हैं यार, उसकी भी चर्चा कर लें। ममता बनर्जी ने क्या कहा था कि rahul gandhi या कांग्रेस पार्टी 300 में से 40 सीटें जीत लेगी तो बड़ा तीर मार लेगी। ये हमारा बयान नहीं है, ममता बनर्जी का बयान है। तो किसको कितना कॉन्फिडेंस सबको जानकारी है। देश आज एक ठीक रास्ते पर है, इकोनॉमिकली ठीक रास्ते पर है। देश के आम जन की चिंता हो रही है। देश में जो गरीबी रेखा के नीचे लोग थे वो गरीबी रेखा से ऊपर आए हैं। आज देश के अंदर लगभग सवा चौदह करोड़ लोगों को नल से जल मिलना शुरू हो गया। लगभग सवा ग्यारह करोड़ किसानों को किसान सम्मान निधि के अंतर्गत लाभ मिलने लगा। लगभग 18 करोड़ लोगों को अभी रोजगार की बात की, 18, ये और मेरा डेटा नहीं है, ईपीएफओ में रजिस्टर्ड जो डेटा है, 18 करोड़ लोगों को रोजगार के कारण से वो ईपीएफओ में रजिस्टर हुए।
हाँ,
और इसी प्रकार से जो प्रधानमंत्री जी की स्कीम है,
आप बार बार आंकड़े गिना रहे हैं, लेकिन जो ग्राउंड से रिपोर्ट निकल के और जो ग्राउंड से आवाज निकल कर आ रही है वो रोजगार की आ रही है। वो कह रहे हैं रोजगार नहीं है, वो कह रहे हैं रोजगार हमें मिल ही नहीं रहा है।
मैंने कहा ना, मैं, मैं, मैं अगर देश के अंदर लगातार सड़कें बन रही हैं, लगातार रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा हो रहा है, देश के अंदर हवाई एरोप्लेन्स के लिए और, अ, हवाई यात्रा के लिए एयरपोर्ट्स बन रहे हैं, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर कहीं ना कहीं तो बन रहा होगा, उसके ऊपर कहीं ना कहीं लोगों को रोजगार मिल रहा होगा।
हम्म, हाँ,
देश के अंदर अगर एक सेकंड 4 करोड़ से अधिक, सवा चार करोड़ के लगभग लोगों को सिर पे छत मतलब मकान मिला होगा, तो सीमेंट भी लगा होगा, ईंट भी लगी होगी, कारीगर भी लगे होंगे, इंजीनियर भी लगे होंगे। और ये एक सेक्टर है, इसके अलावा मैं आपको बीसों सेक्टर और गिना सकता हूँ।
ओके सिंह साहब, नवल किशोर जी, ये क्या जादू की छड़ी है कि देश जो है वो जीडीपी के मामले में सही ट्रैक पर चल रहा है? वो करोड़ों के आंकड़े गिना रहे हैं कि घर में घर मिल गया है, छत मिल गई है, रोड बन रहा है, नेटवर्क पूरा का पूरा बिछाया जा रहा है। तो ये क्या कोई जिनी है जो मोदी जी आते हैं, चिराग घिसते हैं और वो जिनी बाहर आ जाती है, रोजगार नहीं होता उत्पन्न?
नहीं, देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि 10 साल हो गया मोदी जी को आए हुए, और जो वादे वो 14 में किए वो 19 तक पूरा नहीं किए। बोलते थे कि 2022 में पूरा करेंगे, 19 में आए, 24 तक रहे। अभी 24 तक का हिसाब देना चाहिए कि आपने रोजगार कही थी 2 करोड़ प्रति वर्ष देने का, 20 करोड़ रोजगार का हिसाब दे दें। ये जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर का बात कर रहे हैं उस, उसके साथ साथ ये भी बता दें कि रोजगार उन्होंने क्या दिया है।
हम्म,
दस दूसरी बात यह है कि जो भी वादे किए, चाहे आय दुगनी करने की बात हो या 15 लाख रुपए देने की बात हो, आप हर मुद्दे पे देखेंगे जो जन, जन सरोकार के मुद्दे हैं उस पर हमेशा विफल है। यही कारण है।
मैं समझ गई। अब मेरी बात सुनिए, अगर आप कह रहे हैं कि इन लोगों ने कोई काम नहीं किया है, आप ये कह रहे हैं कि इनके मैनिफेस्टो का एक सपना पूरा नहीं हो रहा है, तो आप क्या कर रहे हैं?
मछली खा रहे हैं?
नहीं नहीं, हम हम आपको बता रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं। हम मात्र सत्रह महीना के लिए बिहार में आए, सरकार में, बिहार सरकार में आए, और आपने देखा होगा कि पाँच लाख नौकरियां दी। और नौकरियां किनके साथ दी? जिनके साथ भारत, सुन लीजिए, नहीं नहीं नहीं, आप कैसे देखिए,
मैं बिहार की बात नहीं कर रही हूं। tejasvi बाबू जो कह रहे हैं नौकरियों के बारे में, मैं तो एक बार के लिए उस पर यकीन कर लेती हूँ। जो भी देश के लिए काम करेगा मैं उसके साथ आंख बंद करके खड़ी हो जाऊंगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
आप आप देखिए रूबिका जी, पांच लाख को
tejasvi बाबू अगर नौकरी दे रहे हैं तो मैं उनके साथ खड़ी हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन आप गठबंधन के साथियों में एक मैनिफेस्टो अलग उड़ा रहा है, दूसरा अलग बता रहा है, तीसरे की अलग ही कहानी है, तो ये, ये लोग विश्वास करें तो किस पर करें?
नहीं नहीं, बिल्कुल देखिए, ये देश विभिन्नताओं का देश है, डाइवर्सिटी है, अलग अलग पार्टियां हैं, मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है। ये हमारे सारे छोटे जो कम उम्र के बच्चे हैं वो सब जानते हैं कि मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है, हर पार्टी का अपना अस्तित्व है, अपना विचार है, लेकिन सहमति है जिससे इंडिया गठबंधन बना है, सहमति है।
अच्छा, आपको, आपको लगता है कि अलग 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 वादों से सरकार चलाना आसान होगा कि मुश्किल?
वहां पे भी, वहां पे भी अड़तीस दल है,
बिल्कुल नहीं। देखिए, आप कह रहे हैं कि अगर मल्टी डेमोक्रेसी है, मल्टी पार्टी सिस्टम है, तो क्या मल्टी हम क्या अलग अलग मैनिफेस्टो देखें? अगर आप एक इंडिया गठबंधन बना रहे हैं तो एक ही मैनिफेस्टो निकालें ना।
जी मैम, कुछ नहीं बोलना मैम,
कुछ नहीं बोलना है। वोटर हो कि नहीं हो?
अभी नहीं हूँ मैम,
अभी नहीं हो, तो यहाँ घूमने फिरने आए थे।
नहीं देखने आया था, डिबेट सुनने आया था बैठ।
वेरी नाइस। कितने, कितने साल के हो?
मैं अभी 18 का कंप्लीट हुआ कुछ समय पहले। जी
एक महीना कम है।
तो एक महीना कम रहता है।
जी,
कब देंगे वोट?
नेक्स्ट, अ, जब इलेक्शन होगा तब वोट दूंगा।
अच्छा, तो अभी जब नॉन वोटर होकर ये सब देखते हैं तो क्या समझ में आता है?
यही चीज़ समझ आती है मैम कि ये जो अभी रूलिंग पार्टी है, इससे कोई भी क्वेश्चन पूछो आप, आ, बेरोज रोजगारी के मुद्दे पे पूछो, किसी भी मुद्दे पे पूछो, हर चीज़ को घुमाने में बहुत तेज है। घुमा के हर चीज़ को ले आएंगे मंदिर पे कि मंदिर बनवा दिया। मतलब जहां पर इलेक्शन की कोई बात हो रही होगी, आ, जहां पर गलत होंगे वहां बोलेंगे कोर्ट ने किया, मंदिर बनवाना था हमने बनवाया, और जहां कोई फंस रहे होंगे वहां बोलेंगे काम कोर्ट ने किया है।
क्या बात है, क्या बात,
उस जगह पर जहां पर
तो पर, प्रभु राम का मंदिर बनना चाहिए था कि नहीं बनना चाहिए?
बिल्कुल बनना चाहिए था, मगर हर चीज क्रेडिट लेना खुद ये चीज
इतराना नहीं चाहिए था उसको।
हर सवाल का जवाब नहीं है।
मतलब क्रेडिट क्यों ले रहे? तो क्रेडिट किसको लेना चाहिए था?
नहीं। एक तरफ तो बोलते हैं कि कोर्ट का फैसला है, बाकी चीजें kejriwal जी अरेस्ट हुए हमने नहीं कराया, कोई भी चीज हो रही हमने नहीं की, जो गलत चीज है वो हमने नहीं की, और जहां पर, अ, क्रेडिट लेने की बात है कोर्ट का
सिंह साहब कह रहे हैं अच्छा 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 गप गप, बुरा बुरा थू थू।
बोतल के साथ, बोतल के साथ बोतल फ्री, अरे एक मिनट सुनो रूबी का सुन लिया मैंने, बोतल के साथ बोतल फ्री मिले ठीक, स्कूल के साथ दारू का ठेका खुल जाए ठीक, मंदिर के साथ दारू का ठेका खुल जाए ठीक। जरा उन बहनों को जाकर पूछना, रैगरपुरा में मेरे यहाँ आ जाओ दिखाता हूँ, बहनें आंखों खून के आंसू रोती हैं जिस प्रकार से उनके वहाँ वो हालत में, ये जो हालत हुई वहाँ पर, एक सुनिए सर, जो वहाँ पर हालत है मैं आपको ले चलूंगा, घर बर्बाद हो गए एक के साथ एक फ्री के चलते हुए। तो इसलिए कहना कि कोई कोर्ट के फैसले जो अगर गलत करेगा उसको कोर्ट का फैसला आएगा, परंतु वो भी याद रखना चाहिए। मैं तो राम मंदिर का इशू लेकर नहीं, मैंने तो आपको हार्ड डेटा की बात करी थी, आपने मुझे टोक दिया बीच में। उस हार्ड डेटा के अंदर आज बेटा 55 करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत के अंदर 5 लाख तक का इलाज फ्री मिलता है। मतलब पूरा यूएसए, पूरा यूरोप, एक मिनट बात करूं, पूरा यूएसए पूरा यूरोप मिला लो, उतने लोगों को यहाँ पर देश में इलाज फ्री मिलता है।
हम्म।
ये बाहर के देशों में ऐसा पॉसिबल नहीं है। अभी फोटो छपी थी, वहाँ के जो राजा हैं उनको कई कई घंटे वहाँ बैठे रहना पड़ा, हॉस्पिटल के अंदर इलाज नहीं मिल रहा था। यहाँ पर आज 5 लाख का आयुष्मान का कार्ड दिखाओ, जो एक मिनट एक मिनट, दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर गंगाराम जैसे अस्पताल में इलाज मिलता है।
ओके ओके, कुछ और, कुछ और लोगों से, कुछ और लोगों से। सिंह साहब मैंने आपको पूरा मौका दिया है, सिंह साहब मैंने पूरा मौका दिया है, कुछ और लोगों से बात करते हैं। आइए सर, कहाँ से आए आप?
मैं करोल बाग से।
अच्छा, करोल बाग से यहाँ News18 India की डिबेट देखने आए।
बिल्कुल बेटा, आपको तो बहुत मैं देखता हूँ, बहुत रोज देखता हूँ,
थैंक यू सर, आपका सब।
आपका मैं फैन हूँ बेटा, आपका मैं बहुत तगड़ा फैन हूँ।
बहुत जबरदस्त
मैं
अरे नहीं सर, मैं, मैं अपना काम कर रही हूँ, लेकिन आप
लोकप्रिय पत्रकार हैं
मैं हमेशा आपको बेटा घर बैठ के आशीर्वाद देता हूँ आपको।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। यहाँ जो जनता है वो सवाल पूछ रही है और आप तारीफ कर रहे हैं,
नहीं, मैं तो बिल्कुल बीजेपी की तारीफ करूंगा जी, बिल्कुल तारीफ करूंगा। अभी राम मंदिर का उन्होंने बोला, लोग तालियां मारे हैं, अरे क्यों राम मंदिर नहीं बनेगा? अरे भारत देश में रहते हैं, राम मंदिर लानत है हमारे ऊपर अगर राम मंदिर नहीं बनेगा तो। बिल्कुल बनेगा राम मंदिर। अभी अयोध्या भी हाथ में लेंगे, उसमें वो भी लेंगे अपने हाथ। नहीं का नहीं।
क्यों भाई? हाँ हाँ,
मैम, इन लोगों का इंडी गठबंधन बना हुआ है, लेकिन सबके अलग-अलग मैनिफेस्टो निकल रहे हैं। इनके पास पर्टिकुलर कोई एक फेस ही नहीं है कि ये दिखा पाए कि हाँ जब चुनाव जीतेंगे तो आखिर उसको लीड कौन करेगा।
कौन लीड करेगा? अखिलेश जी कौन लीड करेंगे?
रूबिका जी,
आप माइक तो थाम लीजिए।
जैसे राजस्थान में भी चुनाव हुए, मध्य प्रदेश में चुनाव हुए, वहां पे भी भारतीय जनता पार्टी का भी कोई चेहरा नहीं था, लेकिन मुख्यमंत्री वहां पे आज रूल कर रहा है।
हाँ, हम्म,
हमारे देश में चाहे ताऊ, ये चौधरी चरण सिंह साहब के बाद इंद्र कुमार गुजराल साहब का हो, देवगौड़ा साहब की हो, और बहुत सारी सरकार रही आई, बीपी सिंह साहब की हो, चंद्रशेखर साहब रहे हो, हमारे चुने हुए सांसद जो जनप्रतिनिधि हैं वो बैठ के अपने नेता का चुनाव कर लेंगे। ये कोई बहुत बड़ा विषय नहीं है।
बिल्कुल बड़ा विषय नहीं है और इसीलिए मैं चाहती हूं आप, आप बहुत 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 कायदे से मुझे इसका जवाब दे दीजिए।
इन, इंडिया गठबंधन में जी।
आप किसको प्रधानमंत्री देखना चाहिए? चलिए, आपको मिल गई 400 सीटें, इंडिया गठबंधन को मिल गई 400 सीटें, आप कौन बनेगा प्रधानमंत्री?
जी, जो संग, जो पूरे भारत से जो जनप्रतिनिधि चुनेंगे, ये मेरा अधिकार नहीं है रूब, रूब, रूबिका जी कि मैं बताऊं।
हाँ,
जो सांसद चुन के आएंगे उनकी डेमोक्रेटिक राइट्स है कि वो अपने नेता को चुने। हम पहले प्रधानमंत्री डिक्लेयर करें, ये भी जी
अरे प्रभु, ये कैसा फॉर्मूला है?
ये।
तो सबसे ज्यादा सीटों पर तो इस लिहाज से एक ही पार्टी लड़ रही होगी जो नेशनल है, बाकी सब तो रीजनल पार्टियां हैं।
बात
नहीं नहीं नहीं, देखिए, मैंने अभी भी कह रहा हूँ कि जो संसदीय प्रणाली है उसमें नेता का चुनाव जो होता है वो सब लोग मिल के चलते हैं और करते हैं।
कैसे होगा नवल किशोर जी? हाँ।
और ये एक बार नहीं हुआ है, 77 में हुआ है, 89 में हुआ है, 2004 में हुआ है, और ऐसी भी घटनाएं घटित हुई हैं जिनको चुना, सुन लीजिए, जिनको चुना गया है,
तो फर्ज कीजिए नवल जी,
मुझे एक प्रश्न,
चौधरी देवीलाल को चुना गया, उन्होंने छोड़कर वीपी सिंह को बनाया, सोनिया गांधी को चुना गया 2004 में, उन्होंने मनमोहन सिंह को बनाया। ऐसे भी प्रोसेस दिए गए हैं।
तो आप ये चाह रहे हैं कि rahul gandhi को चुना जाए और वो tejasvi यादव को बना दे, या rahul gandhi को चुना जाए और अखिलेश यादव को बना दे?
नहीं नहीं, मैं, मैं देखिए, अब आप नहीं, आ, नहीं नहीं, आप देखिए, अगर, अगर इन चीज़ों को, इन चीज़ों को आप उस लेवल पे ले जाकर देखना चाहती हैं तो ये आपकी मर्जी है।
ये यही मैं पूछ रहा था।
नहीं, मैं तो सीरियस सवाल पूछ रही हूं।
मैं तो सिर्फ बोलता हूँ कि राजनीतिक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, जिसमें कि लोग जो जीते हुए लोग हैं वो चुनाव करते हैं। ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम तो है नहीं।
अच्छा, ये कितना फीजिबल लग रहा है? ये राजनीतिक प्रक्रिया कितना फीजिबल आपको लग रहा
मैम ये इनका ये है कि ब- आपस में ये सारे टीवी डिबेट में आके एक ये करते कि हमने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन पीठ पीछे सारे एक ही होते हैं। अभी देखो हमेशा आम आदमी पार्टी ने।
है? अरे जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए, deepak chaurasia अब हमारे बीच में है। कितने लोग जानते हैं deepak chaurasia को? सर वो तो कुर्सी पर खड़े हो जाएंगे। अब दीपक जी हमारे साथ यहाँ पर वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर है। दीपक जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत स्वागत है,
शुक्रिया रूबिका। अरे नवल भाई आप भी हैं?
अरे बहुत बहुत स्वागत है आपका,
आ, इनको देख के ही मेरे दिल में कुछ कुछ होता है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये, ये कौन सा इश्क है?
ये वो वाला इश्क है जब मैंने इनसे पूछा था कि ये एक दिन मुझे डांटने लगे कि आप मेरे शो में बहुत कम टाइम दे रहे हैं, तो मैंने पूछा आपकी कितनी सीट है लोकसभा में, तो उन्होंने कहा जीरो।
हाँ हाँ।
मैंने बोला टाइम भी उसके हिसाब से मिलेगा।
<laughs> दीपक जी का
जीरो कब हीरो बन जाएगा चौरसिया भाई कभी नहीं जानते हैं।
नहीं नहीं, पर दीपक जी, पर दीपक जी, अरे अरे हाँ दोस्त, मैं तो आपका पक्ष की बात करूँ, चिंता करो, जीरो हो हीरो हो, पर समय आपको सबको देना चाहिए।
भाजपा भी कभी दो, दो संसद होगा, दो सदस्य होती,
अगली बार मौका मिले, ये रूबिका जैसे कोई सम-, समय सबको मिलना चाहिए। विपक्ष में होने का नहीं, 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 हमारा निवेदन, हम तो आग्रह ही कर रहे हैं आपसे।
नहीं, पर सिंह साहब आप थोड़ी एडिटर हैं, आप थोड़ी डिसाइड करेंगे। हाँ, आग्रह आप कर सकते हैं, लेकिन कुछ और है। देखिए यहाँ पर एक, अ, महिला हमें नजर आ रही है। हेलो, कैसे आप, कहाँ से आई हैं?
मैं ठीक हूँ, दिल्ली से ही हूँ। सब
अच्छा, तो, अ, news18 India की डिबेट देख रही हैं, मन में क्या विचार चल रहा है?
मन में यही विचार चल रहा है कि 400 के पार।
ओहो, हाँ, ऐसा क्यों?
बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि हमने इतने सालों के बाद पहली बार 10 सालों में विकास होते देखा है। आज तक तो हमें यही लग रहा था, ये फैक्ट है, मुझे यही लग रहा था कि हम लोग अभी आज़-, आज़-, आज़ाद ही नहीं हुए हैं।
हाँ,
मुझे तो अभी तक
आप तो कंगना रनौत जैसी बोली बोल रही हैं कि हम आज़ाद ही नहीं हुए, 2014 में ही आज़ाद हुए हैं।
नहीं, ये फैक्ट है जो मैंने, मैं जो मेरी फीलिंग्स है मैं वो बता रही हूँ।
वो टिकट मिला आपको नहीं मिल पाया।
मुझे कंगना रनावत से नहीं कुछ कह रही हूँ, बट हाँ, मोदी जी ने जो विकास किया है वो वाकई काबिल तारीफ है।
अच्छा, कितने लोग मो-, मानते हैं कि जो विकास हुआ है वो काबिल तारीफ है? सच्ची बात बता देना। हम्म, हाँ,
मोदी है तो मुमकिन है, योगी है तो मुमकिन है, बाकी सब तो बेकार हैं।
ऐसे कैसे भाई,
मैम।
आप मानते हैं ये बात?
मोदी है तो मुमकिन है मैम।
ऐसा क्यों? मुमकिन है, मुमकिन नहीं।
मैम ऐसा क्यों? क्योंकि मैं जिस विलेज में रहता हूँ मैंने देखा है कि जब से बीजेपी आई है उस जगह पे कैसे विकास हुआ है। रोड की बात करती हैं, आइए चलिए मैं दिखाता हूँ रोड कितना बढ़िया बना। स्कूल की बात करती है, और अपोजिशन थी, सरकारी स्कूल में पेंटिंग तक नहीं होती थी, टीचर्स आते नहीं थे, टाइम से नहीं आते थे, बच्चे पढ़ने नहीं जाते थे। अब जाके देखेंगी गाँव में सरकारी स्कूलों पे पेंटिंग हो रही है, टीचर्स टाइम पे आते हैं, सर्वे करने लोग आते हैं। तो ये देख रहा हूँ मैं, तो वोट तो उन्हीं को जाएगा ना।
बताइए अब नवल किशोर जी।
बताइए, जिस गांव को नहीं नहीं, ये तो जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं वो भी नहीं बोल पाते हैं। जिस गांव को उन्होंने गोद लिया वो अभी तक खड़ा ही नहीं हुआ, बड़ा तो होना दूर है। ये तो आप किसी एमपी से जाकर पूछ लीजिए कि जिस गांव को आपने
अच्छा आप,
सर, लेकिन ये तो ना सांसद है, ये बच्चा जो है ये तो सांसद भी नहीं है ना।
गोद लिया है, नहीं नहीं उनसे हम नहीं पूछ। देखिए इस बच्चे, इस बच्चे की कोई दोष नहीं है।
अब आप कसम से आप ये मत कीजिएगा कि अपना सीना खोल के बताओ कमल का फूल छुपा होगा।
मैं नहीं नहीं उनसे मैं तो मैं, मैं तो उन पे कोई सवाल ही नहीं।
सर मैं जहाँ मैं जहाँ विकास देख के आऊंगा मैं तो वही देखूंगा ना।
मैं, मैं आपसे
कहाँ से हो?
मैं यूपी से हूँ मैम, यूपी में एक सिद्धार्थ नगर है, उस गांव से हूँ मैं।
तो हम वहां पर आए, देखें वहां
हाँ आइए, एक तो गौतम बुद्ध के बर्थ प्लेस है, वो आप जरूर आइए।
तो वहां पे विकास हुआ है।
यस मैम हुआ है।
ये तो मानेंगे अखिलेश जी कि नहीं मानेंगे?
अच्छा ए, गा, अच्छा गांव में हर घर में शौचालय मिल गया नहीं मिल गया? मिला ना? अच्छा गांव में गरीब आदमी को पांच लाख की हेल्थ इंश्योरेंस मिली, आयुष्मान भारत मिली मिली? जन औषधि केंद्र, जन औषधि केंद्र खुले नहीं खोले?
क्या मतलब है बीमार करेंगे पहले, बीमार करेंगे ताकि आयुष्मान का जरूरत पड़ेगा।
अरे जन औषधि, अरे अरे अच्छा बीमार पड़ेंगे, देखिए क्या बात है, क्या बेसुखी सी बात करते हैं। अरे जन औषधि केंद्र खुले, हर हर गांव के अंदर जन औषधि केंद्र खुलने शुरू हो गए।
आप जब 80 करोड़ जनता को पांच करोड़ पांच किलो राशन पे रखिएगा सर, तो वो बीमार ही होंगे मानसिक रूप से।
तो ये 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 अपने यहाँ करते ना, ये तो नौकरी के एवज में, नौकरी के एवज में जमीन हड़पते हैं।
आप
ओके,
अभी गाना गा रहे थे ना, अभी मुकदमा चले इस बात का कि नौकरी लो जमीन दे जाओ।
बताइए, 5 लाख नौकरी हमने दिया, यूपी के लोगों को भी दिया, आप बताइए किसका जमीन लिया गया है?
नहीं ये बात तो, ये बात तो आप मान लीजिए अखिलेश जी, बस मैं एक सेकंड अखिलेश जी रुकिए। deepak chaurasia, सवाल आपसे इसलिए क्योंकि आप, आप बरसों से चुनाव कवर करते आए। ये 2024 का चुनाव अलग है और है तो किस लिहाज से है?
सबसे बड़े इस लिहाज से कि मुझे अफसोस अपोजिशन वाले कहेंगे कि आप ये बात क्यों कह रहे हो, लेकिन मैं कहूंगा क्योंकि ये फैक्ट है और यहाँ जो बैठे हैं उनकी जबान से ये बात निकल रही है कि यहाँ पर मोटे तौर पर लोग मान चुके हैं। नारा चल रहा है आपकी बार 400 पार, 272 की तो कोई बात ही नहीं कर रहा है, कोई ये कह ही नहीं रहा कि नहीं आएगी। अब डिस्कशन इस बात पे हो रहा है 400 आएगी कि 350 आएगी कि 300 आएगी, 272 तो आ गई ना। तो मेरे ख्याल से ये चुनाव बिल्कुल अलग है। मैंने इतना निष्क्रिय विपक्ष आज तक किसी चुनाव में 1992 के बाद नहीं देखा। 1993 से इतना निष्क्रिय विपक्ष कहीं नहीं देखा मैंने, कभी नहीं देखा मैंने।
इनएक्टिव, निष्क्रिय विपक्ष।
मैं देखिए, ये 400 पार का इतिहास तो पिछले दस, सुन लीजिए पहले।
देखिए अकेला चना, नवल जी अकेला चना कहाँ?
हाँ नहीं नहीं, चने में तो इतना दम होता है कि अकेले भी बहुत कुछ कर सकता है।
नहीं, आप कितना कर पाएंगे ये बताइए ना।
आप, आप देखो चना की ताकत आप देखिए कि वो कई तरह कई फॉर्म में मौजूद है। कहीं सत्तू खाते हैं, कहीं भूजा खाते हैं, कहीं कुछ खा, को कहीं उसको भूज कर खाते हैं, वो अलग चीज़ है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि झारखंड में पचहत्तर पार,
फिर भी मछली दिखाते हैं।
चारा भी खाते हैं, चारा।
बंगाल में 204, 200 पार, महाराष्ट्र में बोले कि इतना पार, जो जब जब उन्होंने कहा है इतना पार, वहां पर कहीं देखने को नहीं मिला है।
हम्म।
इस बार भी जो 10 साल के बाद का उनका जो परफॉर्मेंस है उसका लोग रिपोर्ट देख रहा है और यही कारण है कि मैं आज भी, आज भी यहाँ से कहना चाहता हूँ।
अच्छा, ए, ए,
अब एक एक सवाल, आप लोग जब भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, नवल भाई आप भी, अखिलेश भाई आप भी, आप लोग ये कहते हैं कि इस बार अगर चुनाव ये लोग जीत गए तो संविधान बचेगा ही नहीं। आपने क्या, आपने क्या, क्या समझ रखा है?
और इनके प्रत्याशी कहते हैं, चार चार प्रत्याशी इस देश में भारतीय जनता पार्टी के ये बात कहे हैं
वो चना जिसमें डालते हैं संविधान, वो भूंगली है। हाँ?
पूर्व केंद्रीय मंत्री अनंत, क्योंकि संविधान बदलना है।
कि 400 सीट इसलिए दो कि संविधान बदलना है। क्या, क्या भारतीय जनता पार्टी ने कार्रवाई किया उस पे?
नहीं तो आप लोग, आप लोगों के मैनिफेस्टो में, आप लोगों के मैनिफेस्टो में ये कहा जा रहा है कि 370 हटा देंगे, तो वो संशोधन किए बगैर हटा देंगे आप लोग? कैसे हटाएंगे?
नहीं, ये किस, किसने कहा?
उस, उसमें यह भी कहा जा रहा है, एक मिनट की एक, उससे यह भी कहा जा रहा है कि पर्सनल लॉ वापस लेकर आएंगे, मतलब ट्रिपल तलाक वापस लेकर आएंगे, ये
किसने कहा? आप लोग ये नहीं कह रहे हैं, किसने कहा?
नहीं नहीं, ये देखिए, मैं, मैं, मैं मुद्दे पे जो सवाल पूछ, देखिए,
ये भी कहा जा रहा है कि ट्रिपल तलाक वापस लाएंगे, ये कहा जा रहा है इनके मैनिफेस्टो में। जवाब दे दीजिए इस बात का भी।
हाँ, सिंह साहब रुकिए ना।
देखिए, देखिए, मैं मुद्दे पे सवाल पूछता हूं।
हाँ
जिस मुद्दे पे आप आए थे 2014 में, 2019 में, आज 10 साल हुए, आपको उस पे जवाब देना चाहिए। आपके पास जो संख्या है, नहीं नहीं,
नवल जी, लेकिन आप लोग एक पिच तैयार कर रहे हैं कि संविधान नहीं बचेगा, वो कह रहे हैं संविधान के बगैर हम नहीं चलेंगे।
बिल्कुल नहीं बचेगा। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि दिल्ली में नहीं नहीं, आप, आप, आप तीन,
नवल किशोर कह रहे हैं संविधान नहीं बचेगा। कितने लोग मानते हैं कि 2024 के बाद संविधान नहीं बचेगा?
आप तीन, तीन उदाहरण, नहीं नहीं, ये सरकार नहीं बचेगी, उसकी नौबत
हाँ, कितने लोग,
संविधान रहेगा ये।
नहीं आएगी।
कितने लोग मानते हैं कि
ये संविधान बाबा साहब का है।
मैम संविधान
हाँ
संविधान रहेगा बट कांग्रेस नहीं रहेगा।
हाँ,
रहेगा।
संविधान रहेगा।
संविधान, अगर संविधान नहीं बचता तो चुनाव क्यों होता? प्रत्याशी घूम रहे हैं, वोट मांग रहे हैं, तो ये लोकतंत्र ही तो है।
अच्छा रूप,
मैम मैं उत्तराखंड से हूँ, बट आज भी हमारे वहाँ के मोस्टली जो वोटर हैं वो उत्तराखंड से बाहर हैं। तो उत्तराखंड का विकास कब होगा, कैसे होगा, इसके बारे में कुछ डिबेट हो।
बहुत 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 अच्छी ये बात उन्होंने कही है, जवाब दीजिएगा सिंह साहब। हाँ, सना, सनातन पर भी आना है, बड़ा डिबेट उस पर भी अभी छिड़ेगा।
बिल्कुल दूंगा, बिल्कुल दूंगा।
संविधान रहेगा या नहीं रहेगा, लेकिन ये बताइए आप लोग संविधान का पालन कितना करते हैं, पहले ये बताइए।
जोरदार तालियां, बड़ी बात कह दी है। नवल किशोर जी सच बताइए ना, मतलब आप, आप काहे इतना लोगों को डरा रहे हैं कि संविधान बचेगा नहीं?
मैं तो कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट कहता है दिल्ली के कॉन्टेक्स्ट में कि चुनी हुई सरकार सर्वोपरि है। आपने यहां पर संशोधन लाके उस सरकार को न, पंगु साबित कर दिया।
अच्छा, उसी, उसी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अंदर यह भी कहा गया कि आप संशोधन ला सकते हैं।
नंबर एक सुन लीजिए सर, सुन लीजिए, सुप्रीम कोर्ट कहता है इलेक्शन कमीशन के जो आयुक्त हैं उनका बहाली ऐसे हो, नियुक्ति ऐसे होनी चाहिए।
संशोधन कौन ला रहा है? पार्लियामेंट में ला रहे हैं। वो, वो कह रहे हैं कि संशोधन ला सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पूरा नहीं पढ़ते, अपने हिसाब से सुप्रीम
आपने वो भी बदल दिया। आपने
नवल जी
कोर्ट का ऑर्डर बना
सुप्रीम
आप तो, आप
दिया,
कोर्ट कहता है कि
बहुत पढ़े लिखे इंसान हैं, मैं एक फैक्ट आपको बताती हूँ।
अपने हिसाब से, अपने हिसाब से। आप प्रोफेसर हैं, आप ऐसी बात मत करिए।
दीपक, दीपक भाई भी ये बात जानते होंगे और मैं दर्शकों के, अ, समझ के लिए भी बता दूं, इस देश में अब तक सबसे ज्यादा संविधान में संशोधन अगर किसी ने किया है 67 टाइम, तो वो नॉन बीजेपी सरकार ने किया है।
बिल्कुल।
तो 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 अरे संविधान बदलने को आप लोग संविधान खत्म हो देना हो देना कह रहे हैं ना?
संशोधन नहीं, देखिए संशोधन के प्रक्रिया है। नहीं, अरे आप भाजपा के प्रत्याशी खुले तौर पे कह रहे हैं प्रचार में कि हमें वोट दो, 400 पार कराओ, क्योंकि ये संविधान
अच्छा, मैं
सिंह साहब,
बदलना है।
देश के, अरे एक मिनट सुनिए ना, प्रधानमंत्री जी से ऊपर तो कोई नहीं।
संविधान बदलना है।
प्रधानमंत्री जी ने खुद कहा, एक टीवी शो में कहा, अरे आप टोका नहीं, अच्छी बात नहीं ना, अरे आप प्रोफेसर हैं, आराम से।
उनको पार्टी से बाहर निकाला जिन्होंने कहा।
उन्होंने कहा कि इस देश के संविधान अब बाबा साहब अंबेडकर जी भी आकर बदलना चाहे तो नहीं बदल सकते, ये देश का संविधान नहीं बदल सकता कोई भी। ये कोशिश करी थी इमरजेंसी में, कृपा कर कर जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं, 1976 दिसंबर की बात है, वहां तब कोशिश करी और तब बदला भी गया, तब हुआ, उसके पहले नहीं। और एक और बता दूं, उसी संविधान का लाभ लेते हुए 90 बार सरकारें इन्होंने गिराई, 356 का फायदा उठाते हुए। उसी संविधान के अंतर्गत इन्होंने पूरा का पूरा विपक्ष, जिसमें लालू यादव भी जेल में थे, लाला या, लालू यादव भी जेल में थे, उनकी बेटी, उसका नाम उन्होंने मीसा रखा।
मणिपुर में तो सर बर्खास्त भी नहीं कर पाए, उतने निकम्मी सरकार को मणिपुर में आप बर्खास्त भी नहीं कर पाए। जहां पे डबल इंजन है, दोनों इंजन फेल है।
मीसा क्यों रखा? क्योंकि लालू यादव जी मीसा के अंतर्गत जेल में थे, उसी संविधान के अंतर्गत लाभ लेते हुए, उसी संविधान का लाभ लेते हुए।
नहीं, पर दीपक जी, ये, ये जो एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की जा रही है कि संविधान नहीं बचेगा, भाई और किसी पिच पर खेलेंगे तो हो सकता है गड़बड़ी हो जाए, लेकिन अगर ये लोग आ गए तो संविधान तहस नहस कर देंगे।
ये कैसे बोल सकते हैं आप?
मैं
मैंने कहा प्रधानमंत्री जी से ऊपर तो कोई नहीं ना, उन्होंने स्पष्टता से कहा, अरे एक मिनट रुकिए
नहीं, नौकरी पे भी सवाल पूछ रहे हैं
अरे सिंह साहब, ये सवाल deepak chaurasia जी से है।
ना,
अच्छा, खुद प्रधानमंत्री कह चुके हैं, मैं आरपी सिंह की बात को एग्री करता हूं, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं।
हाँ, माइक थोड़ा सा ऊपर।
रूबिका, रूबिका आप जानती है मैंने दुनिया भर से रिपोर्टिंग की है, व्हाइट हाउस से की है, टेन डाउनिंग स्ट्रीट से की है, रशिया में क्रेमलिन से की है, शंघाई से की है, ब्रसेल्स में यूरोपियन यूनियन से की है।
हाँ,
इस देश की सबसे बड़ी ताकत 140 करोड़, चांद से भी की, जी हाँ, चांद से भी की।
लोग तो कहते हैं आपने चांद से भी की है, मंगल ग्रहण से, मंगल ग्रह से भी की है।
मेरी, मेरी, मेरी इस देश की सबसे बड़ी ताकत क्या है?
आप कहीं से कुछ, ये नारद मुनि है, कहीं से कुछ भी कर सकते हैं।
इस देश के सबसे बड़ी ताकत इस देश के 140 करोड़ लोग हैं, यहाँ का प्रजातंत्र है, वो बेहद परिपक्व है। अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी संविधान को खत्म करने की कोशिश करेंगे या हटाने की कोशिश करेंगे या कुछ आमूलचूल परिवर्तन करने की कोशिश करेंगे, ऐसा वो करने वाले नहीं हैं। तो इन लोगों में इतनी ताकत है, इनके डर से प्रधानमंत्री वो भी नहीं कर पाएंगे। ऐसा करना चाहते या नहीं मैं नहीं जानता, उन्होंने डिनाई किया है, लेकिन इस देश का प्रजातंत्र बहुत महान है।
आम वोटर। ओके, अब ये तो, ये तो होगी संविधान की बात। अब मुझे बताइए, ईवीएम को लेकर भी आप लोगों को संशय है, हाँ, कि बटन दबाते हैं यहाँ चला जाता है वहां।
नहीं देखिए, उस
रूबिका जी, अभी केरल में, केरल में परसों जो है मॉक पोल हुआ और वहां पे मॉक पोल के दरमियान जो हुआ तो आपने अगर उसकी घटना पड़ी होगी, सुप्रीम कोर्ट ने उस पर एग लिया और दो जजों को उस पर लगाया।
हाँ अखिलेश जी, हाँ। हाँ,
ये हम नहीं कहते, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये बीजेपी के वोट ज्यादा क्यों निकल रहे हैं। हमें संशय नहीं है, इस देश को संशय है। हाँ, आप ये मत कहें, हम ये नहीं कहते कि
ना ना, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कतई नहीं कहा। आप भी माफी मांगेंगे बॉस, rahul gandhi, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कभी नहीं कहा।
माइक माइक ऊपर, माइक ऊपर, हाँ
यार सुप्रीम कोर्ट, चौरसिया साहब, सुप्रीम कोर्ट ने दो जजों को लगाया दत्ता साहब के साथ में
सुनवाई चल रही है मॉनिटरिंग के लिए, ये कहा नहीं उन्होंने कि बीजेपी के वोट क्यों
मॉनिटरिंग के लिए, लेकिन
सर आप सुनिए,
गए।
मॉनिटरिंग की जरूरत क्यों पड़ रही है?
आप लोग, अरे अखिलेश जी, अखिलेश जी एक सु-, सुनिए, मैंने ना पूर्व चुनाव आयुक्त जो है उनसे बात की थी, अरोड़ा साहब आप भी जानते होंगे, उनसे मैंने बात की, उनसे ये सीधा सीधा सवाल पूछा कि आप लोग तो बिल्कुल नजदीक से ईवीएम पर काम किया है, मुझे ये बताइए कि आ, ये टेम्पर किया जा सकता है, इसमें किसी तरह की गड़बड़ी हो सकती है नहीं?
एक बात, मैं दूसरी बात जी जी
तो उन्होंने ये फोन उठाया, उन्होंने कहा रूबिका ये फोन है मैं नीचे फेंक देता हूं, इसका ग्लास टूट जाता है, अचानक इसकी स्क्रीन में झिकमिक झिकमिक आने लगता है, मैल फंक्शन हो सकती है, ये मशीन गड़बड़ हो सकती है, लेकिन ईवीएम को टेम्पर नहीं किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता है। ये चुनाव आयोग ने कहा है, किसी और ने नहीं सर।
अच्छा रूबिका
चलिए, मैं, मैं
मैं, मैं रूबी, एक
एक मिनट, एक मिनट, हिमाचल
इस, इस,
और अभी तो
सिंह साहब एक मिनट,
में चुनाव जीते,
सुप्रीम कोर्ट
मैं,
आप सुन रहे थे, मैं
भी फैसला सुरक्षित रखे हुए है ना प्रोफेसर साहब।
हिमाचल में चुनाव जीते तो ठीक, कर्नाटका में
रूबिका जी,
मैं, मैं जवाब दूं इसका।
चुनाव जीते तो ठीक, तेलंगाना में
मैं
देखिए,
चुनाव जीते तो ठीक, अरे जब ये चुनाव जीते तो ठीक।
दूसरी बात जो है इसके बाद है,
मैं एक, एक एग्जांपल देता हूँ, एक सेकंड सुन लो, नहीं ये बड़ा जरूरी है रूबिका,
और एक, एक सेकंड सिंह साहब, बस एक सेकंड, एक सेकंड,
अब आप बोलने भी दिया
एक सेकंड में खत्म करूंगा।
हाँ।
करो सर।
अरे कैप्टन, कैप्टन अमरिंदर सिंह की जब सरकार बनी तो सोनिया गांधी यहाँ कह रही थी ईवीएम में गड़बड़ होती है, कैप्टन का नहीं मेरे यहाँ कोई गड़बड़ नहीं हुई, आपके यहाँ होती है मेरे यहाँ कोई गड़बड़ नहीं, मैं सरकार बना रहा हूँ। अरे मतलब सरकार बनाओ तो ठीक, नहीं बनाओ तो रोना, किसानी बिली खंबा नोचे।
पर कैप्टन साहब तो आपसे वैसे भी मोहब्बत करते थे ना।
नहीं नहीं अब नहीं नहीं तब नहीं करते थे, तब नहीं करते थे
हाँ
वो मोहब्बत अब हुई है।
मोहब्बत, तब
हाँ,
उनका बेटा भी आपके साथ है।
मोहब्बत तो अब हुई है, मोहब्बत तो अब हुई, तब नहीं मोहब्बत करते थे, तब तो वो, तब तो वो, अरे वो आज से मैं पंद्रह साल पुरानी बात बता रहा हूँ आपको मैं।
अरे हमें क्या पता है सर, आंखें चार कब हो रही हो, हमें क्या मालूम इसके बारे में। हाँ, ये राजनीति है।
एक सौ, एक सौ सात
और वो
रूबिका जी थोड़ा सा
अभी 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 आप बताइए, नीतीश बाबू वहां थे, हाँ, और खिड़की से ताक आपको रहे थे।
आप प्रचार भी नहीं करने दे रहे हैं उनको,
हाँ
देखिए एक, एक हाँ बोल, बहुत अच्छी बात।
दूसरी बात,
बाहर भी नहीं निकलने दे
अच्छा अरे सुन तो
आपने
रहे हैं।
लो, सुन तो लो आपकी बात।
आप
और उन्होंने नीतीश बाबू, नीतीश बाबू बोला, अरे मुझे तो बोलने दो, मैं बता दूं उनको उत्तर दे दूं, मुझसे पूछा उन्होंने।
अब कुछ बोल लेने दें सिंह साहब, बात हो जाए। रूबिका जी, आपने इससे पहले, उससे पहले आपने कहा कि ये ईवीएम का मामला आता है, दूसरा मामला आता है।
सिंह साहब बस एक, हाँ,
भारतीय जनता पार्टी और india alliance के लिए मुद्दों की कमी नहीं है, चाहे बेरोजगारी हो, चाहे भ्रष्टाचार हो, चाहे महंगाई हो, किसी भी मामले में इस बात को दीपक जी भी शायद मंच पे यहां पे सामने ना कहें,
<laughs> मुद्दों की कमी नहीं है, लेकिन आप लोग सनातन का अपमान करने से बाज नहीं आते हैं।
मतलब मुद्दों से, मुद्दों से कोई सरोकार नहीं है।
मुद्दों की कमी नहीं है, फिर भी प्रभु राम के प्रति आदर करने में आप कतरा जाते हैं।
रू-, रूबिका जी, बेरोजगारी मुद्दा नहीं है, तो श्री राम जी के से सरकार बनेगी।
मुद्दों की कमी नहीं है, फिर भी आप चुनाव आयोग पर सवाल खड़े कर देते हैं। मुद्दों की कमी नहीं है, उसके बावजूद आप लगातार लगातार वहां नक्सली अटैक होता है, नक्सलियों को खत्म किया जाता है, तो आप उनको शहीद कह देते हैं।
मैं मुद्दों की बात कर रहा हूं, आम जनता के जीवन से जुड़े हुए मुद्दों की बात कर रहा हूं।
आपके पास मुद्दों की कमी नहीं है तो आप बार-बार ये इस तरीके
नहीं,
इस पे
मैं उस
की चीजें क्यों
दाढ़ी, इस पे
तरीके के मुद्दों को
करते हैं?
दाढ़ी मत बजाओ, इस पे सेम करो, इसको शर्मसार करो।
हटा दे, किसान जो शहीद हुए वो तो मुद्दा है,
ये जो, ये जो, ये
ओके सर, मेरे पास वक्त की
बाईस रुपए में
जो, ये जो
कमी है, मेरे पास
प्रतिदिन किसान
नक्सली हमला
वक्त की कमी
जिंदा है, ये तो
शहीद को
है,
मुद्दा है।
हैं,
लेकिन आप सब लोग वोट डालने जाएंगे कि नहीं जाएंगे?
और News18 India देखते रहेंगे कि नहीं? देखते रहिए News18 India. दीपक जी, आरपी सिंह साहब, अखिलेश जी, नवल किशोर जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ी कवरेज लगातार जारी रहेगी। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए News18 India.